Hello Viewers, जैसा के पिछली वीडियो में हमने आपजेक्ट, वर्ब और सब्जेक्ट को डिसकस किया तो इस vीडियो में हम एक्टिव बाइस को डिसकस करेंगे अब स्क्रीन पर देख सकते हम एक्टिव बाइस किया है Anything which is currently doing or start एक्टिव वाइस में subject हमेशा object से पहले आएगा आप example में देख सकते हो present tense की example एक I do my homework अब do object से पहले आया हुआ है अब यह क्या है यह active wise है अब हम अगली वीडियो में passive wise को discuss करेंगे आप इस पर practice जरूर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा कीजिए तब तक के लिए अल्ला हाफिस